हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चनल पर तो इस वड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर मोबाइल की सेटिंग्स खराब हो गई है या बिगड़ गई है कोई नो कोई प्रॉलम आ रही है तो कैसे 100% सही कर सकते हैं तो अगर आप चनल पर पहली बार आएं तो उडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो देखे सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है सबसे नीचे आजाना है यहाँ पर एक ओप्सन मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग नाम का इस ओप्सन पे आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आएंगे तो एक ओप्सन मिलेगा बैक अप एंड रिसेट का backup and reset वाले option पे click करना है click करने के बाद फिर से सबसे नीचे option मिलेगा reset phone का reset phone पे click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आपको option मिलेगा reset all settings यहाँ पर देखे second number पे है reset all settings या reset system settings only का option रहेगा और इसके नीचे दिखे लिखा हुआ reset all settings including network setting तो यहाँ पर network setting के साथ साथ आपके mobile की setting reset हो जाएगी कुछ भी delete नहीं होगा और जो भी problem है जो भी setting खराब हुई है बिगड़ी हुई है 100% ठीक हो जाएगी आपको इस पर click करना है और जो भी आपके mobile का password है pattern है उसे डाल कर OK कर देना है आपके mobile की setting reset हो जाएगी और 100% सही हो जाएगी कुछ भी delete नहीं होगा अब गाइस इतना करने के बाद आप चाहें तो देखिए यहाँ से भी reset कर सकते हैं settings में जाना है उपर search bar में click करके लिखना है reset तो जैसे reset लिखेंगे तो यहाँ पर reset all settings या reset system settings only का option मिल जाएगा इस पर click करके आप यहाँ से भी reset कर सकते हैं देख सकते हैं यहाँ पर अब इतना सब कुछ करने के बाद अपने mobile को एक बार switch off करके switch on करना है reboot या restart भी कर सकते हैं फिर आपके mobile के setting बिलकुल बदल जाएगी जैसे पहले थी वैसे हो जाएगी जो भी problem थी 100% सही हो जाएगी तो guys आज कुछम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थेंक्यू